तो दोस्तों आज की वीडियो में हम सीखने वाले हैं टैली प्राइम सॉफ्टवेयर के एक ऐसे इंटरेस्टिंग और इम्पोर्टेंट फीचर के बारे में जिसका नाम है फिल्टर रेंज। तो दोस्तों जब हम किसी बिजनेस की रियल प्रैक्टिकल अकाउंटिंग मेंटेन करते हैं तो हम टैली सॉफ्टवेयर से फिल्टर रेंज का यूज़ किस प्रकार करते हैं और उसका यूज़ करके हम जो काम हमारा टैली सॉफ्टवेयर में घंटों में होता है उसको हम चंद सेकंड में ही कर पाते हैं फिल्टर रेंज के फीचर के थ्रू। तो दोस्तों आज की जो वीडियो है सारी के सारी प्रैक्टिकल बेसिस पे रहने वाली है। हम उस फिल्टर रेंज का यूज है जो प्रैक्टिकल तरीके से किस प्रकार यूज होता है वो सारा इस वीडियो में सीखने वाले हैं। तो दोस्तों अगर आप एक नए अकाउंटेंट हो या टैली के नए यूजर हो तो आपको इस वीडियो को एंड तक कंप्लीट जरूर देखना चाहिए। और वीडियो को देखने के बाद वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो आपको अच्छी लगे, नॉलेजेबल लगे तो लाइक करने के साथ साथ अपने दोस्तों में शेयर भी जरूर कर देना। और अगर आपने हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करी है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और साथ में बेल आइकन का बटन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन पर भी जरूर क्लिक कर लेना, क्योंकि हम इस चैनल पर टैली सॉफ्टवेयर और विजी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर के प्रैक्टिकल वीडियो कंटिन्यू अपलोड करते रहते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहन सुथार और SMART ACCOUNTING RSNR के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों सबसे पहले हम फिल्टर रेंज पे जाने से पहले हमारे इस कंपनी में जो ट्रांजैक्शन हमने कर रखी है सबसे पहले उन सभी ट्रांजैक्शन को हम ओपन करेंगे। तो ओपन करने के लिए हम गेटवे ऑफ टैली पर आएंगे और उसके बाद में डे बुक पे ऑप्शन पर आएंगे और उसके बाद में F2 से हम इसका चेंज पीरियड करेंगे, डेट हटा देंगे तो पूरे ईयर का डाटा हमारे सामने ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों वैसे तो जो फिल्टर रेंज का यूज होता है वो सबसे ज़्यादा सेल वाउचर के पर्पज से किया जाता है। वैसे तो परचेज के लिए भी है, सेल के लिए भी है, पेमेंट रिसिप्ट सब वाउचर के लिए यूज़ करते हैं, लेकिन ऑलमोस्ट इसका जो यूज होता है वो सेल वाउचर के लिए होता है। तो जो दोस्तों हमने यहाँ पर जो ट्रांजैक्शन करी हुई है उसमें सभी टाइप की ट्रांजैक्शन है, purchase, sale, payment receipt, credit note, debit note, journal voucher. तो हम इसमें से ओनली सेल वाउचर को सिलेक्ट करेंगे एक बार इसको प्रैक्टिकल तरीके से समझने के लिए। तो दोस्तों इस डे बुक में हमें केवल सेल वाउचर चाहिए तो हम कीबोर्ड से F4 press करेंगे और उसमें से यहाँ से हम वाउचर में से सिलेक्ट करेंगे सेल वाउचर को। तो जैसे हम सेल वाउचर हमने सेलेक्ट किया तो ये टोटल 19 इनवॉइस हमारे सामने आ जाएंगे। तो दोस्तों अब कई बार ऐसा होता है जैसा कि आपकी बिजनेस है और उस बिजनेस में आप जो 80% आपकी जो सेल होती है वो कैश में सेल होती है, लेकिन आपके पास एक ऐसा कस्टमर है जो आपसे कैश सामान लेके जाता है, लेकिन आपको उसका रिकॉर्ड चाहिए होता है भी अभी तक इस व्यक्ति को हमने कितने रुपए का सामान है जो सेल कर दिया। क्योंकि दोस्तों वैसे तो अगर उसका पर्टिकुलर हम लेजर क्रिएट करेंगे तब तो उसका हिसाब है जो इजीली मेंटेन हो जाता है, लेकिन प्रॉब्लम हमें जब आती है जब हम कैश में सेल करते हैं और कैश में सेल करने के बावजूद भी उसका हिसाब हमें चाहिए होता है भी अभी तक हम लोगों ने कितना सेल कर दिया है। तो दोस्तों अब जैसे यहाँ पर आपको देख रहे हैं भी टोटल 19 इनवॉइस नजर आ रहे हैं, लेकिन जब हम रियल बिजनेस की अकाउंटिंग मेंटेन करते हैं तो वहाँ पर आपके पास 5 से 7 हज़ार 10 हज़ार तक इनवॉइस हो जाते हैं। लेकिन अगर आप एक एक इनवॉइस को ओपन करके देखोगे तो आपको काफ़ी टाइम लग जाएगा, यहाँ तक कि कुछ दिन तक आपके लग जाते हैं।
तो हम इस प्रैक्टिकल को देखने के लिए इस ऑप्शन को, जैसे कि आप देख रहे हो हमारे पास काफ़ी ट्रांजैक्शन है जो यहाँ पर कैश में हुई है। अब मान लीजिए हमारे पास एक कस्टमर है, उसका नाम है सुमित कुमार, और हमें ये चीज़ चाहिए भी पूरे साल में सुमित कुमार ने हमारे से कितने रुपए का सामान अभी तक परचेज कर लिया, लेकिन लेके वो हमारे से कैश में ही जाता है। तो इसके लिए जैसे मान लीजिए हमारे पास एक 5 नंबर इनवॉइस है, वो हमने सुमित कुमार को कैश में बेचा है और उसका रिकॉर्ड हमने यहाँ पर नरेशन में लिख दिया सुमित कुमार, और इस वाउचर को हमने सेव कर दिया। और उसके बाद में ये इनवॉइस है, ये भी सुमित कुमार लेके गया हुआ है, तो इसमें नाम भी हम यहाँ पर सुमित कुमार लिखेंगे नरेशन में और इस वाउचर को भी सेव करेंगे। इस तरीके से ये 14 नंबर इनवॉइस भी सुमित कुमार। तो वैसे तो आप जिस कस्टमर का भी हिसाब रखना चाहो उसका आप रख सकते हो। सुमित कुमार का इसको भी हमने सेव किया और एक वाउचर को हम और सेव करेंगे। जैसे कि हमने ये इनवॉइस ले लिया, लास्ट इनवॉइस 19 नंबर, और इसके नरेशन में हमने भी सुमित कुमार है जो नाम टाइप कर दिया और इस वाउचर को भी हमने एक्सेप्ट कर दिया। तो दोस्तों इस तरीके से हमने कुछ 4 या 5 इनवॉइस के अंदर सुमित कुमार का नाम हमने टाइप किया है। लेकिन अब पूरे साल में अगर हमें सर्च करना हो सुमित कुमार को हमने कौन कौन से इनवॉइस के थ्रू सामान सेल किए है, लेकिन अगर हम एक एक इनवॉइस को देखेंगे तो बहुत टाइम हमारा लग जाएगा। अब हम यूज़ करते हैं उस फिल्टर रेंज का ऑप्शन का यूज़। तो दोस्तों फिल्टर रेंज का यूज़ करने के लिए करेंगे दोस्तों, जैसे हम एल्ट का यूज़ करेंगे आप यहाँ पर देख रहे हो आपको पास जो कॉन्फ़िगर आ रहा है ऑप्शन यहाँ पर रेंज आ जाएगा। हम एल्ट F12 press करेंगे कीबोर्ड से, तो उसके बाद आपके सामने इस तरीके की ये विंडो ओपन होएगी। Range of information in report, filter to view only those lines that satisfy the below conditions, यानी कि आपको यहाँ पर एक पर्टिकुलर कंडीशन देनी है ताकि आपका जो रिपोर्ट है जो फिल्टर हो सके। तो हमें टाइप ऑफ इंफॉर्मेशन पे यहाँ पर वाउचर रखना है। उसके बाद में हमें सर्च करना है भी जो बात हमने नरेशन में लिखी थी उसको सर्च करना है। तो अब यहाँ पर आपके पास जो ऑप्शन आ रहा है हैविंग का, अब हैविंग में से यहाँ से हम सेलेक्ट करेंगे नरेशन को। तो आपके काफ़ी सारे ऑप्शन आपको इसमें से देखने को मिलेंगे। आप बैच नंबर के थ्रू, बिल नेम के थ्रू, बायर के नेम के थ्रू सर्च कर सकते हो, लेकिन हमें चाहिए नरेशन, तो हम यहाँ इसमें से सेलेक्ट करेंगे नरेशन। अब उसके बाद में आपसे यहाँ से रेंज पूछेगा भी रेंज ऑफ इंफॉर्मेशन, लेकिन अभी आपको ये नहीं पता भी आपने जो नाम लिखा था वो सुमित लिखा था या कहीं सुमित कुमार भी लिखा है, ओनली सुमित लिख दिया, या सुमित सन ऑफ उसके फादर्स का नाम भी आपने साथ में लिखा हुआ है। तो लेकिन आपको इतना पता भी आपने सुमित जरूर लिखा हुआ है। तो अगर आपको कुछ पता नहीं है लेकिन सुमित का जरूर पता है, तो उस कंडीशन में हम यहाँ से सिलेक्ट करेंगे ये कंटेनिंग का।
अगर आपको पूरा नाम पता है, भी आपने सुमित कुमार नाम लिखा है हर वाउचर के अंदर, लेकिन फादर्स नेम कहीं नहीं लिखा है, लेकिन सुमित कुमार लिखा है, तब आप बिल्कुल यहाँ से इसमें से ऑप्शन स्टार्टिंग कर सकते हो स्टार्टिंग विद से, स्टार्टिंग विद जो सुमित कुमार के नाम से स्टार्ट हो। लेकिन आपने केवल सुमित लिखा है, कहीं सुमित कुमार भी लिखा है, तो उस कंडीशन में यहाँ से हम सेलेक्ट करेंगे इसके कंटेनिंग के ऑप्शन को। हम कंटेनिंग पे जाते हैं और उसके बाद में यहाँ पर हम टाइप करेंगे सुमित, SUMIT, जो हम नाम हमने नरेशन में लिखा है, और हम एंटर प्रेस करेंगे और यहाँ पर एंड ऑफ लिस्ट प्रेस करेंगे, हमें सेकंड कुछ भी नहीं चाहिए। तो जैसे ही हम एंड प्रेस करेंगे तो आपके सामने वो चारों वाउचर ओपन हो जाएंगे जिसके नरेशन में हमने सुमित कुमार का नाम लिखा हुआ है। तो हम इसको एक बार ओपन करके देखेंगे। वाउचर 5 नंबर देखेंगे तो 5 नंबर में भी आप देख रहे हो यहाँ पे सुमित कुमार का नाम लिखा हुआ है। एस्केप करेंगे। 7 नंबर इनवॉइस देखेंगे तो इसमें भी आप देख रहे हो सुमित कुमार का नाम लिखा हुआ है। और उसके बाद में वाउचर नंबर 14 है सेल का, इसमें भी आप देख रहे हो सुमित कुमार का नाम लिखा हुआ है। और लास्ट में हमने ये 19 नंबर इनवॉइस दिया था, उसमें भी आप सुमित कुमार का नाम देख सकते हो। तो दोस्तों इस तरीके से हमने ये इसने एक ही क्लिक के साथ जो पूरा फिल्टर कर दिया सेल के वाउचर को जिसके अंदर सुमित कुमार का नाम लिखा हुआ है। तो दोस्तों इस तरीके से हम किसी भी कस्टमर का नाम अगर आपने केस में सेल करी हुई है उसका नाम आपने नरेशन में लिखा हुआ है तो हम इस फिल्टर रेंज के थ्रू इसका यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों ये तो था पर सेल वाउचर के लिए, और इसका जो ज़्यादातर यूज परचेज वाउचर के लिए भी होता है। और परचेज वाउचर का किस लिए यूज होता है, सबसे पहले हम परचेज वाउचर को ओपन कर लेते हैं। तो दोस्तों हमारे पास ये देख रहे हो 17 टोटल परचेज इनवॉइस है, और इस 17 इनवॉइस में हमने कुछ 3 या 4 हमारे पास सप्लायर्स है जिनसे हमने बारी बारी इनसे परचेज किया हुआ है। लेकिन अब आपके पास जैसे मान लीजिए आपके पास एक जो सप्लायर है उसका नाम है विजय ट्रेडिंग कंपनी, लेकिन आप विजय ट्रेडिंग कंपनी से आपने पूरे साल में कम से कम 50 बार आपने इसके साथ डील करी है, लेकिन एक ऐसा इनवॉइस था इसका जिसमें जो सामान आपने इनसे मंगवाया था उस इनवॉइस में कुछ डिफ़ॉल्ट था जो गुड्स आपने मंगाया था। तो लेकिन आपने एक ऐसा इनवॉइस है, जैसे मान लीजिए हमने विजय ट्रेडिंग कंपनी का ये इनवॉइस ये मान लेते हैं और इनवॉइस का नंबर 347 है, और इसमें से जो भी आपने प्रोडक्ट मंगाया था, मान लीजिए जैसे कि और ये बनाया आपने mini master water motor 3 HP, ये जो प्रोडक्ट है ये आपका डैमेज निकला है, एक्सपायर निकला है, ख़राब निकला है, जो भी निकला है, जो भी रीजन है, तो वो आपने इसके नरेशन में सेव कर दिया, भी इसका यहाँ पे टाइप कर दिया भी मिनी मास्टर डिफ़ॉल्ट या फॉल्टर है या एक्सपायर है, जो भी आप नरेशन में लिख सकते हो। ये इसलिए आप लिख सकते हो भी ताकि जब भी विजय ट्रेडिंग कंपनी का कोई भी एम्प्लॉय हमारे पास आएगा तो हम ये इसकी कंप्लेन है उनको बताएंगे भी इस इनवॉइस के थ्रू आपका जो गुड्स हमारे पास पहुंचा वो ख़राब निकला है। तो हमने इसको एक बार इस नरेशन में सेव करके और इस वाउचर को हमने एक्सेप्ट कर दिया। लेकिन अब आपके पास विजय ट्रेडिंग कंपनी के काफ़ी सारे बिल है, 200 से 300 इनवॉइस आपके पास है, लेकिन आपने रूटीन में आपके पास ये सामान आता रहता है, लेकिन आपने वो इनवॉइस नंबर भूल गए भी कौन से इनवॉइस के थ्रू आपके पास जो गुड्स पहुंचा था वो ख़राब आया था।
तो उस कंडीशन में आप चाहे तो पर्टिकुलर विजय ट्रेडिंग कंपनी के लेजर को सेलेक्ट कर सकते हो या फिर डे बुक में आकर अपने परचेज वाउचर को ओपन कर सकते हो। तो इस कंडीशन में भी हम एल्टर के साथ जो हमारा रेंज फिल्टर है उसको यूज करेंगे। इसके लिए हम करेंगे Alt F12, voucher पे हम जाएंगे और नरेशन हमें सेलेक्ट करना है क्योंकि हमने नरेशन में लिखा है। और अब आपको ये नहीं पता भी आपने जो प्रोडक्ट जो डिफ़ॉल्ट के लिए नरेशन में जो नाम लिखा था वो क्या था, लेकिन आपको इतना पता भी आपने मिनी लिखा था। तो हम उस कंडीशन में हम जाएंगे कंटेनिंग में और मिनी हम यहाँ पर टाइप कर देंगे, एंटर प्रेस करेंगे तो आपको वही इनवॉइस आपके सामने रह जाएगा जिस वाउचर के नरेशन में आपने मिनी लिखा था। एंटर प्रेस करके देखेंगे तो आप यहाँ पर देख रहे हो ये जो मिनी मास्टर जो डिफ़ॉल्ट आपने लिखा था भी इसका जो प्रोडक्ट है वो डिफ़ॉल्ट था, इसके बारे में हमने बात करनी है। तो आपके सामने केवल वही वाउचर ओपन हो जाएगा जिसके अंदर नरेशन में आपने दिया है। तो दोस्तों इस तरीके से हम हर टाइप के जो आपके पास एल्ट रेंज आप जैसे करोगे, हम दोबारा ओपन करते हैं इसको Alt F12 के साथ में, और उसके बाद जितने भी ऑप्शन अब यहाँ पर आपको दिख रहे हैं इन सभी के बारे में आप बारी बारी कुछ भी चीज़ इनमें से सर्च कर कर देख सकते हो। अभी तक आपने कौन सा प्रोडक्ट कितना मंगाया है, किस किस इनवॉइस के थ्रू आपके पास पहुंचा है, तो वो सारी की सारी डिटेल आपको यहाँ से ये फिल्टर रेंज में से पूरी सॉफ्टवेयर में से आपको पूरा ये छान के यहाँ पे रिपोर्ट आपके सामने ला देगा। तो दोस्तों वैसे फिल्टर का नाम भी होता है भी फिल्टर को किसी भी चीज़ को छानने के लिए, और हम यूज़ भी वही कर रहे हैं इस फिल्टर के यूज़ का। तो हम यहाँ पर भी देख सकते हैं भी फिल्ट्रेशन रिपोर्ट होती है सर ये। तो अब इसके अंदर आप किसी भी स्टॉक आइटम को अगर आप सर्च करना चाहो तो स्टॉक आइटम का नाम लिख सकते हो, और उसके बाद में आप नेम लिखना हो तो भी कौन सी आइटम आपने परचेज करी है अभी तक, नाम के साथ करना चाहते हो, जैसे कि हमने यहाँ पर शुगर टाइप किया हुआ है, एंटर प्रेस करेंगे तो इसके अंदर ये तीन ऐसे इनवॉइस है जिस इनवॉइस के थ्रू आपने शुगर परचेज करी हुई है। एंटर प्रेस करेंगे तो आप इसमें देख रहे हो इसमें भी शुगर की स्टॉक आइटम है, यहाँ पर भी आपको शुगर की स्टॉक आइटम मिलेगी और उसके बाद में यहाँ से भी आपको शुगर आइटम की मिलेगी। तो यानी कि हम इस ऑप्शन के थ्रू जो हमने वाउचर एंट्री करके रखी हुई है, हम इन वाउचर का नंबर है, वाउचर की डेट है, उसकी जो अमाउंट है, वो सब कुछ हम सर्च कर सकते हैं Alt F12 यानी कि फिल्टर रेंज के ऑप्शन के थ्रू। तो दोस्तों अगर हम इसी तरीके से अगर कोई पेमेंट वाउचर हम देखें, अगर आपने कोई पेमेंट वाउचर में किसी टाइप की कोई नरेशन लिखा हुआ है, कोई आपने विवरण वहाँ पर दिया हुआ है, तो हम इसी तरीके से Alt F12 press करके और हम जो भी चीज़ सर्च करना चाहें वो हम सर्च कर सकते हैं। इसी तरीके से अगर हम हमारे सेल के ऑप्शन पर हम जाएँ और सेल में हम देखें भी हम इन कौन कौन से इनवॉइस के थ्रू है जो शुगर सेल करी है और कितनी क्वांटिटी करी है वो भी हम देख सकते हैं। Alt F12 press करेंगे, स्टॉक आइटम पे जाओगे, स्टॉक रेट्स देख सकते हो आप भी कौन से रेट के थ्रू कितना सामान हमने सेल किया हुआ है। जैसे कि हम एक कोई भी प्रोडक्ट ले लेते हैं केस में, अब जैसे ये हमारे पास आ गया LED वाली 5 वाट 6 का है, यानी कि इसका जो रेट है वो 100 रुपये और 89 पैसे है। तो हम इसको भी सर्च कर सकते हैं भी हमने 100 रुपये 89 पैसे में कितने इनवॉइस इश्यू किए हुए हैं।
तो उसको भी हम देख सकते हैं 100 रुपये और 89 पैसा था हमारे पास वो, और इसका LED 5 वाट की स्टॉक आइटम थी। Alt F12 press करेंगे, स्टॉक आप रेट में भी जा सकते हो। अगर आपको रेट पता है भी इक्वल टू किसके इक्वल टू आप देखना चाहते हो तो आप वहाँ पर रेट देनी पड़ेगी 100 रुपये और 89 पैसा। इंटर प्रेस करेंगे तो आपने ये दो ऐसे इनवॉइस है जहाँ पर आपने इस सिस्का LED plus को 100 रुपये और 89 में इस प्रोडक्ट को सेल किया हुआ है। तो 100 रुपये 89 पैसे और इस इनवॉइस में भी 100 रुपये ये 89 पैसा आपने यूज़ किया है किसी भी एक आइटम का। तो दोस्तों ये था आज के इस वीडियो का जो टॉपिक फिल्टर रेंज के बारे में। वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर कर देना। अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ वो भी अभी कर लेना, क्योंकि हम इस चैनल पर आपके लिए इसी तरीके की इंटरेस्टिंग और इम्पोर्टेंट वीडियो लाते रहते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।